राजस्थान के आर्थिक विकास को नई ऊंचाइयाँ देने और राज्य में निवेशकों को आकर्षित करने के लिए राज्य सरकार आगामी 9 से 11 दिसंबर तक जयपुर में राइजिंग राजस्थान इन्वेस्टमेंट समिट का आयोजन करेगी। इस इन्वेस्टमेंट समिट का उद्देश्य देशी विदेशी कंपनियों, अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं, निवेशकों को प्रदेश की ओर आकर्षित करना है। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने गुरुवार को मुख्यमंत्री कार्यालय में इन्वेस्टमेंट समिट के संबंध में आयोजित एक बैठक को संबोधित करते हुए कहा कि सरकार प्रदेश में औद्योगिक निवेश का बेहतर माहौल सुनिश्चित करने के लिए हर संभव पहल कर रही है और इसी क्रम में आयोजित किए जा रहे इस निवेश सम्मेलन में प्रदेश के विकास के साथ रोजगार के भरपूर अवसर सृजित होंगे। भजनलाल शर्मा ने कहा कि इस आयोजन से प्रदेश में आने वाले निवेश को धरातल पर मूर्त रूप देने के लिए राज्य सरकार की ओर से निवेशकों की हर संभव मदद की जाएगी। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने इस दौरान राइजिंग राजस्थान के लोगों को भी लॉन्च किया ताकि उसकी देश और विदेश के विभिन्न महत्वपूर्ण मंचों पर अलग ब्रांड आइडेंटिटी का बन सके। राइजिंग राजस्थान के तहत राज्य सरकार देश और विदेश के विभिन्न शहरों में निवेशक रोड शो भी करेगी ताकि विश्व भर के निवेशकों को राजस्थान में निवेश करने का न्योता दिया जा सके। साथ ही राजस्थान में निवेश करने के लिए इच्छुक निवेशकों के लिए मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने राज्य सरकार के सिंगल-प्वाइंट निवेशक इंटरफेस को भी लॉन्च किया ताकि निवेशक सरकार के साथ आसानी से एमओयू कर सके। उद्योग एवं वाणिज्य मंत्री Colonel Rajyavardhan Rathore ने कहा कि हमारे राज्य में विकास की अपार संभावनाएँ हैं और इसलिए राजस्थान निवेशकों के लिए एक आदर्श प्रदेश है। राइजिंग राजस्थान निवेश शिखर सम्मेलन के जरिए हम केवल एमओयू नहीं करना चाहते बल्कि राजस्थान में वास्तविक निवेश लाना चाहते हैं। देश के सबसे बड़े राज्य राजस्थान में अपार मात्रा में प्राकृतिक खनिज और अन्य संसाधन उपलब्ध है। साथ ही राज्य में स्किल्ड वर्कफोर्स की भी कमी नहीं है और यह राज्य रणनीतिक रूप से उत्तर भारत के प्रमुख उपभोक्ताओं बाजारों के करीब है। राज्य और केंद्र सरकार के बीच सकारात्मक तालमेल है जो विकास परियोजनाओं की निरंतर प्रगति सुनिश्चित करता है और राज्य में उद्योगों के अनुकूल वातावरण बनाने में भी मदद करता है।